हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टो मैं चानल जॉय बंडल मैं हूँ निशा और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गाजर का जूस यहां बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है लेकिन बहुत ही हेल्दी है एकदम फटाफट बन जाती है जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों गा आपके हम साइस के गाजर ले लिए हैं इसे हमने काट लिया है चुटे टुकडो में और अब मिसे मिक्सर जार में डालके पीस लेंगे गाजर बहुत आसानी से महीं पीसता है इसमें हमें पानी डालना पड़ेगा यह देखे लगबक आदे गलास से थोड़ा सा जाधा पान डाल दिया है और इसे हमें अच्छी तरीके से पीस लेना है यह रिखे पेस्ट कर लिए हमने इसकी और अब हमने इस ट्रेमर ले लिया है इसमें हम इस सारी पेस्ट डाल देंगे गाजर की और इसे चान लेंगे गाजर को मिक्सर में पीछने के वक्त आप चाहें तो चीनी डाय सकते हैं इस तरीके से चान लेना है दबाते हुए और चानने के बाद में जो उपर गाजर बची है आप फल्बा पगेरे बनाने के वक्त में ये गाजर उसमें मिक्स कर सकते हैं त्येदिए हमारा गाजर का जूस बनकर तयार हो चुका है और अब हम इसमें इसका टेस्ट और बढ़ान यहांने इतनी कॉंटिटी के लिए और थोड़ा सा काला नमक जस्ट एकदम छोटा आधा चमचा डाला है और फ्रेश मिंट लीव्स पुदिने के ताजे पत्ती डाल देंगे हाथ से ही तोड़कर परसे हमें मेक्स कर लेना है बस हमारा बढ़िया सा एकदम टेस्टी और रिफ अब इसे जरूर बनाईए और मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए थैंक यू